हाँ जी, तो क्या हाल चाल। SA T20 2024 का मैच नंबर 10, एक तरफ है प्रिटोरिया कैपिटल, दूसरी तरफ है डरबन सुपर जायंट्स। एक टीम का प्रदर्शन इस साल बहुत ही शानदार रहा है, बैक टू बैक मुकाबले जीती है और एक team back to back matches हारी है। तो कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी? क्या लगातार मैचेज हार रही टीम इस मैच में वापसी करेगी या फिर जो back to back matches team जीत रही है वो एक और जीत दर्ज करेगी? ढूंढेंगे इस सवाल का जवाब, आपको बताएंगे कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है। उसके अलावा Dream 11 टीम साथ साथ Pitch Report और भी बहुत सारी बातें इस मैच से रिलेटेड करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक मत करो, चैनल को मत सब्सक्राइब करो, बस पूरा देख लेना और हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाओ यार, क्योंकि Telegram चैनल पर फाइनल अपडेट टीम के साथ साथ final prediction, toss, match, session, दुनिया भर के जो प्रेडिक्शन होते हैं कवर किए जाते हैं। और वीडियो मैं सिर्फ एक ही बना पाता हूँ दिन की, दिन में बहुत सारे मैचेज होते हैं तो वो भी हमारे Telegram पर कवर किए जाते हैं। तो Telegram पर जुड़ो, फ्री है हमारा Telegram channel, free of cost है। डिस्क्रिप्शन में, comment बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा जहां पर मैं असली प्रेडिक्शन देता हूं। फटाफट से ज्वाइन करो हमारे Telegram चैनल को। Pitch Report से शुरुआत करते हैं तो सुपर स्पोर्ट्स पार्क सेंचुरियन में मैच है, रात 9 बजे से खेला जाएगा, 18 जनवरी का दिन है। सात मुकाबले इस वेन्यू पर हुए हैं SA T20 के। 185 का एवरेज स्कोर है, पांच मैच जो है डिफेंड और दो मैच चेस हुए हैं। और पांच मैच डिफेंड इसलिए हुए हैं क्योंकि यहाँ पर रन्स बहुत ज़्यादा बनते हैं। पहली पारी में जो टीम बैटिंग करती है वो बहुत रन बना देती है, that's why यहाँ पर डिफेंड करने वाली टीमें ज़्यादा जीतती है। और इन सात मैचों में हम देख सकते हैं कि पांच बार 190 प्लस का स्कोर बना है, सिर्फ एक बार 150 से नीचे का स्कोर और एक बार 150 टू 170 बना है। यानी कि रन्स तो भैया यहाँ पे बनते हैं और इस मैच में भी बनते हुए नजर आएंगे। पूरा फ्लैट सरफेस है, जम कर रन बनते हैं खूब सारे, मतलब समझ समझ लो कि इस मैच में भी 200 के आसपास का टोटल देखने को मिल सकता है। बाउंसी ट्रैक है, थोड़ा बहुत मूवमेंट भी हमें देखने को मिलेगा, बट वो ज़्यादा देर तक नहीं चलता है, नए बॉल के साथ खत्म हो जाता है। आखिरी मैच अभी जो खेला गया था उसमें 210 बना था और दूसरी पारी में भी बैटिंग करने वाली टीम जो है 200 तक पहुंच गई थी। आठ विकेट पेसर्स को, दो विकेट स्पिनर्स को मिले। यहाँ 213 बना और दूसरी पारी में 199 बन गया, आठ विकेट पेसर्स को, दो विकेट स्पिनर्स को मिले। यहाँ 226 बना, दूसरी पारी में एक सौ सड़सठ बन गया, ग्यारह विकेट पेसर्स को, दो विकेट स्पिनर्स को। यहाँ दो सौ चौवन बन गया, दूसरी पारी में टीम ऑल आउट हो गई 103 पे, तेरह विकेट पेसर्स को, स्पिनर्स को विकेट ही नहीं मिला। तो विकेट जो गिर रहा है वो पेसर्स ज़्यादातर लेकर जा रहे हैं। और रन्स देखो दो सौ, दो सौ, सवा दो सौ, ढाई सौ, इस तरीके के रन बन रहे हैं। इस मैच में भी 220, 230 अगर आप बनाते हो तभी आप जो है मुकाबले जीत पाओगे। इस मैच में मैं इतना एक्सपेक्ट के एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि 200 प्लस देखने को मिल सकता है। पेस बनाम स्पिन आंकड़े की बात की जाए तो सात मैचों में 78 विकेट पेसर्स ने लिए, सिर्फ 11 विकेट यहाँ पे स्पिनर्स को मिले हैं। हेड टू हेड मैचों की बात की जाए तो दो मैच हुए हैं और एक एक मैच दोनों टीमें जीती है। पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पे है DSG की टीम, तीन में तीन मैच जीते हैं और प्रिटोरिया दो में दो मैच हार चुके हैं। प्रिटोरिया कैपिटल्स की पहले बात कर लेते हैं तो बैटिंग इसकी बहुत ज़बरदस्त है, बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी इनकी अच्छी है, टीम अच्छा कर भी रही है, बट अनफॉर्चुनेटली मैच हार जा रही है। इनके पास Philip Salt, Will Jack, Rilee Rossouw, इनका जो टॉप थ्री है बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव, बहुत ही खतरनाक खिलाड़ियों से भरा हुआ है। उसके अलावा नीचे जो है कॉलिन इंग्रम, जिमी नीशम जैसे खिलाड़ी हैं, डिब्रॉन भी अच्छी बैटिंग करते हैं, कार्बिन को बॉस भी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। तो बल्लेबाज तो बहुत अच्छे हैं, जिसका एग्जाम्पल भी हमें आखिरी मैच में देखने को मिला। 210 ये लोग चेस कर रहे थे और 200 तक पहुंच भी गए थे, जिसमें Will Jack ने अंठावन रन बनाए, राइले रोसू ने ज़बरदस्त कुटाई करते हुए बयासी रन बनाए, जिमी नीशम अच्छे फॉर्म में दिखे, फिलिप सॉल्ट अच्छे टच में इस टूर्नामेंट में दिख चुके हैं। तो बल्लेबाजी में काफ़ी दमखम है, 210 का पीछा करते हुए 200 तक पहुंच गए थे। और जब गेंदबाजी की बारी आई तो गेंदबाज थोड़े महंगे साबित हुए। इथन बॉच बहुत ही कमाल के गेंदबाज, लेकिन महंगे साबित हुए। और डोपले वेलन की बात की जाए तो ये भी महंगे साबित हुए, कार्बिन बॉच भी महंगे साबित हुए, निज़म थोड़े किफ़ायती गेंदबाजी की, आदिल रशीद, विलजो, इन सबको मार पड़ी, गेंदबाजी बुरी तरीके से एक्सपोज हो गई। और, और कह सकते हैं अभी तक के फॉर्म को देखते हुए कि गेंदबाजी इनकी कमज़ोर कड़ी साबित हो रही है। बैटिंग तो वैसे अच्छी हो रही है, 210 का पीछा करते हुए 200 पहुंच जाना आसान काम नहीं होता है। टॉप फैंसी पिक की बात की जाए तो इनकी तरफ से पहले पिक फिलिप सॉल्ट रहने वाले हैं, 39, 38, 119, 109, बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है, इस मैच में इनके चलने के चांसेज हैं। दूसरी पिक जो है Will Jack, बहुत ही कमाल के ऑलराउंडर, अंठावन रन आखिरी मैच में बनाया, उससे पहले एक विकेट, यहाँ 24 रन तीन विकेट, एक फिफ्टी बना चुके हैं। डीएसजी के खिलाफ एक ही मैच खेले, इस मैच में भी इनके चलने के चांसेस है। इस वेन्यू पर तीन पारियों में 180 प्लस रन यानी कि 60 का एवरेज इस वेन्यू पर है इनका। बैटिंग बॉलिंग दोनों का ऑप्शन है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। राइले रोसू भी बहुत अच्छे फॉर्म में है, यहाँ उनतीस रन जरूर बनाया लेकिन अच्छे टच में थे और वो टच यहाँ पे कंटिन्यू रखा, बयासी रन बना दिया, तो ज़बरदस्त फॉर्म चल रहा है इनका राइले रोसू। उसके अलावा डिब्रोन को भी चाहो तो ले सकते हो, मैंने नहीं लिया है। कॉलिन इंग्रम को भी स्किप किया है, कार्बिन बॉच को भी हमने स्किप किया है। जिमी निज़म, ये एक आखिरी पिक इनकी तरफ से, 20 रन बनाया एक विकेट, 21 रन एक विकेट, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी कर रहे हैं, अट्ठाईस रन, अड़तालीस रन एक विकेट, तीन विकेट। बैटिंग से भी आपको पॉइंट दे रहे हैं, बॉलिंग से भी पॉइंट दे रहे हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए देख सकते हो, जीएल के लिए विल जोइन यहाँ पे दो दो विकेट चार चार विकेट ले रहे हैं, बट आ, मैंने नहीं लिया, मेरी टीम में फिट नहीं बैठे थे, आप ले सकते हो। इथन बॉच वगैरह सबको मैं स्किप कर रहा हूँ, आदिल रशीद को भी स्किप कर रहा हूँ। इनकी तरफ से चार पाँच प्लेयर ही मैंने लिए हैं। डरबन सुपर जायंट्स की बात की जाए तो ये टीम बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में जीत के रथ पे सवार है, बैक टू बैक मुकाबले जीत रही है और इस टीम की बैटिंग सामने वाली टीम से भी खतरनाक है। इनके पास Quinton de Kock, Brad, J Smuts और मिडिल ऑर्डर देखो निकोलस पूरन और एनरिक क्लासन, ये मतलब किलर हैं ये दोनों, मतलब गजब की कुटाई कर रहे हैं और बहुत ही भयानक फॉर्म में है दोनों और ज़बरदस्त तरीके से जो है गेंदबाजों पे टूट पड़ रहे हैं, मार आ, मार रहे हैं। और एनरिक क्लासन तो भैया सिचुएशन के अनुसार बैटिंग करना सीख गए हैं, न सिर्फ एक्सप्लोसिव बैटिंग करना जानते हैं बल्कि ये सिचुएशन के अनुसार अपने आप को ढाल ले रहे हैं और बहुत ही शानदार बैटिंग करके दिखा रहे हैं। गेंदबाजी की बात की जाए तो रे, रेशी टोपली, ग्लेसॉन, प्रिटोरियस, उसके अलावा जो है महाराज जैसे एक्सपीरियंस्ड और क्वालिटी बॉलर्स इस टीम के पास मौजूद है। तो इनकी बैटिंग के साथ साथ इनकी बॉलिंग भी दमदार है, इसीलिए ये टीम जो है इस वक्त पॉइंट्स टेबल पे पहले नंबर पे बनी हुई है और बैक टू बैक मुकाबले जीत रही है। आखिरी मैच में 145 ये लोग बनाए थे, सिर्फ 145 बनाए थे, जिसमें चौंसठ रन क्लासन ने बनाया था, बाकी सब फ्लॉप हो गए थे, पूरन वगैरह सब फ्लॉप हो गए थे आखिरी मैच में।
सिर्फ क्लासन की वजह से 145 तक पहुंचे और सैंतीस रन से मैच जीत गए। 145 बनाने के बावजूद भी सैंतीस रन से मैच जीतना, यानी कि प्रॉपर टीम गेम। जब बैटर्स आपके फ्लॉप हो रहे हैं तो आपके गेंदबाज काम करके दिखा रहे हैं। रेसी टोपली ने तीन विकेट उखाड़े उन्नीस रन देकर, क्लेसन ने बाईस रन देकर दो विकेट उखाड़े और महाराज ने चार ओवर में सिर्फ सत्रह रन देकर दो विकेट उखाड़े, प्रिटोरियस ने एक विकेट उखाड़ा और यहाँ पे जे जे स्मट्स ने एक विकेट उखाड़ा। तो गेंदबाजों ने किफ़ायती गेंदबाजी करने के साथ साथ विकेट्स भी उखाड़ के दिए। बैटिंग बॉलिंग दोनों ही इस टीम की बड़ी ज़बरदस्त है, इसलिए इन्हीं की टीम से मैंने ज़्यादा प्लेयर्स अपनी टीम में पिक किए हैं। पहली pick Quinton de Kock as a wicket keeper, कुछ खास अभी तक कर नहीं पाए इस टूर्नामेंट में, बट इस मैच में कर सकते हैं। एक 43 देखने को मिल रहा है, पीछे के खिलाफ विकेट कीपर तो लेना ही है, तो क्वालिटी प्लेयर हैं, चल सकते हैं। ब्रिट्स को हमने उठा लिया फोर्टी थ्री थर्टी नाइन, यहाँ पे एक फोर्टी सिक्स का स्कोर पीसी के खिलाफ है, फॉर्म अच्छा है इनका, अच्छा कर सकते हैं। तीसरी पिक जो है जे जे स्मट्स, छः रन एक विकेट, पचहत्तर रन दो विकेट, चौरानवे रन दो विकेट, छप्पन रन यहाँ बनाया। पीसी के खिलाफ एक अट्ठाईस और एक छाछठ की पारी हमें देखने को मिल रही है। बैटिंग बॉलिंग दोनों का इनके पास जो है ऑप्शन है, बैटिंग से भी आपको पॉइंट देंगे, बॉलिंग से भी देंगे, और दोनों में ये कमाल कर रहे हैं, विकेट्स ले रहे हैं, पचहत्तर पचहत्तर रन, चौरानवे चौरानवे रन बना रहे हैं, दो दो विकेट ले रहे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छे फॉर्म में है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए देख सकते हो निकोलस पूरन को हमने उठा लिया है, यहाँ पे साठ रन एक मैच में बनाया था, यहाँ थर्टी नाइन आखिरी मैच में भी अच्छी पार्टनरशिप किए थे, जल्दी आउट हो गए थे, पंद्रह रन ही बनाए थे, बट एक अच्छी पार्टनरशिप करके गए थे, मतलब टीम को संकट से उबार कर गए थे। अच्छे फॉर्म में है निकोलस पूरन, इनको उठा लिया। क्लासेन तो बहुत ही कमाल के फॉर्म में, 85 और 64 दो बड़ी पारियां खेल चुके हैं, एक सेंचुरी भी है इनकी पीसी के खिलाफ और एक 31 का स्कोर है, इसी वेन्यू पर सेंचुरी आई थी और पीसी के खिलाफ दो मैचों में ही 135 रन है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी इनको देखा जा सकता है। कीमो पॉल वगैरह को मैं स्किप कर रहा हूँ। उसके अलावा डिवेन प्रिटोरियस को हमने अपनी टीम में पिक किया है, लगातार एक एक विकेट ले रहे हैं, दो विकेट लिया है, पीसी के खिलाफ एक ही मैच खेले हैं, इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। केशव महाराज को हमने उठा लिया, यहाँ दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, लगातार कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं। उसके अलावा रेसी टोपली हमारी टीम का हिस्सा है, यहाँ तीन विकेट लिया है, एक विकेट लिया, दो विकेट लिया, तीन विकेट लिया, बहुत ही शानदार फॉर्म में है, लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर, इनको उठा लिया है। उसके बाद जो है ग्लेसन को हमने उठाया, दो दो विकेट, दो दो विकेट, एक एक विकेट लगातार ले रहे हैं, ठीक है, तो ये भी हमारी टीम का हिस्सा है। तो हमारी टीम कुछ इस तरीके से नजर आ रही है, सेफ टीम इस तरीके से है, Quinton de Kock, Pooran, Klaasen, Philip Salt, उसके अलावा Rilee Rossouw, Breetzke, J J Smuts captain, Pretorius, Jimmy Neesham vice captain Will Jack और रेसी टोपली, ये है team. Safe team. Risky team में है निकोलस पूरन, क्लासन जो है कैप्टन है, Rilee Rossouw, Breetzke, J J Smuts, Pretorius, vice captain Jimmy Neesham, Will Jack है यहाँ पे, और केशव महाराज, ऋषि टोपली और ग्लेसन, ये हमारी रिस्की टीम। बाकी फाइनल अपडेट टीम आपको हमारे Telegram चैनल पर देखने को मिलेगी। दिन के इतने सारे मैच होते हैं तो वो भी हमारे Telegram चैनल पर कवर किए जाते हैं, और टॉस, मैच, सेशन, दुनिया भर के जो प्रेडिक्शन होते हैं, असली प्रेडिक्शन Telegram पर ही आता है। दिन के बहुत सारे मैचेस कवर किए जाते हैं, तो फटाफट से हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करो जो कि बिल्कुल फ्री है, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे fifty five percent D S G के, फोर्टी फाइव परसेंट जो है पीसी के जीतने के चांस है प्रिटोरिया कैपिटल्स के, बट मुझे लग रहा है कि डरबन की टीम एक और मैच अपने नाम कर सकती है। जी हाँ, according to me Durban Super Giants will be the winner of this match. बाकी cricket is the game of uncertainty, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। आपको क्या लगता है कौन सी टीम में मुकाबला जीत सकती है, आप हमें comment करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।